हेलो ट्रेडर्स, आप देख रहे हैं Trader Sainiji YouTube channel. आज शुक्रवार का दिन है और शुक्रवार के दिन मार्केट ज़्यादातर समय साइड बेस रहता है और ट्रेड करना भी बायर्स के लिए थोड़ा रिस्की रहता है। इसकी वजह से आज मॉर्निंग का मेरा एक ट्रेड था जो अभी तक फंसा हुआ है और इसमें कहीं ना कहीं गलती की हर कोई ट्रेडर जो है छोटी मोटी गलती करता है, इस वजह से हो सकता है कि उसे Loss बुक करना पड़ता है। एक छोटा सा Loss को अगर बुक नहीं करेंगे तो बड़ा बन जाता है। और यहाँ पर मैंने भी जो टारगेट मेरा था वो नहीं मिला, इस वजह से मैंने बुक नहीं किया, तो टारगेट हाफ जाकर आया। मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, ये बैंक निफ्टी की मैंने एक कॉल ली थी जिसमें मैंने तीन लोट परचेज किए थे, क्योंकि तीन लोग लोट जो है उनसे ही ज़्यादातर मैं बाई करता हूँ और उसी से सेल करता हूँ। तो यहाँ पर तीन लोट जैसे ही परचेज किए तो ये तीन सौ पचानवे के लगभग हमने ट्रेड किया। अब ये चार सौ चौबीस तक जाकर आया मॉर्निंग में। तो चार सौ चौबीस तक मेरा टारगेट था कि या तो मैं हज़ार रुपये का स्टॉप Loss दे दूंगा या फिर मैं मेरे को दो हज़ार रुपये यहाँ से प्रॉफिट होना चाहिए। प्रॉफिट में ये ट्रेड मेरा आ गया था तेरह सौ रुपये, मतलब तेरह सौ रुपये मैं कमा रहा था इस ट्रेड में। उसके बावजूद में मैं इससे बाहर नहीं निकला, मैंने इस ट्रेड को एग्जिट नहीं किया। अब उसके बाद में हुआ क्या, मार्केट साइड बेस हो गया। साइड बेस के दौरान धीरे धीरे मार्केट नीचे फिसलने लगा। अब मुझे पता था जब डे लो को भी डाउन साइड से मार्केट जो है और भी नीचे जा रहा था, तो मैंने तुरंत एक बाउंस बैक के अंदर दो लोट इसकी निकाल दिए। कहने का मतलब पंद्रह रुपए के स्टॉप Loss पर मैंने तीन सौ अस्सी पर दो लोट वापस निकाल दिए। अब जैसे ही फ़िलहाल मेरे पास एक लोट यहाँ पर है जिससे मैं ट्रेड कर रहा हूँ, और ये एक लोट वहाँ से भी फिसल कर तीन सौ अस्सी से फिसल कर अभी फ़िलहाल हंड्रेड रुपीज़ पर मतलब शेयर एक लोट में पंद्रह है तो पंद्रह सौ रुपये के से भी ज़्यादा का ये मुझे Loss दे रहा है एक ही लोट। लेकिन इसको मैंने रिकवर करने के लिए एक यहाँ पर ट्रेड लिया। मुझे दिखा कि अब डाउन साइड में मार्केट जा रहा है तो यहाँ पर एक ही लोट, क्योंकि ये जो मेरा रिस्क है इसको मैनेज करने के लिए मैंने क्या किया, चलो आज प्रॉफिट कमाए ना कमाए लेकिन बैलेंस ये जो है अपने को माइनस में या रेड में अपने को लेकर नहीं जाना है। आज की जो क्लोजिंग पोजीशन है कम से कम में पाँच सौ से हज़ार रुपये का Loss हुआ तो चलेगा, लेकिन इससे बड़ा Loss नहीं होना चाहिए। इसकी वजह से मैं चाह रहा था कि ये Loss छोटा रहे, तो अपन ने एक ट्रेड बनाया यहाँ पर एक लोट से। अब इसमें मैंने छः सौ नब्बे रुपये बुक कर लिए एक ही लोट में।
अगर दो लोट लेता तो ये बैलेंस हो जाता और मैं इस ट्रेड को भी कट कर सकता था। लेकिन उसके बाद मैंने निफ्टी में एक अच्छी पोजीशन देखी और निफ्टी भी डाउन साइड की ओर फिसल रहा था, तो निफ्टी में अपने एक पोजीशन बनाई और ये बाइंग पोजीशन थी मेरी एक सौ चौदह पंद्रह रुपये पे और ये ट्रेड मैंने कट किया है एक सौ चौबीस के लगभग। इस तरीके से नौ सौ पचासी रुपये निफ्टी में मैंने कमाए हैं और इसमें कमाए। लेकिन अभी ये ट्रेड बहुत माइनस में चल रहा है। सोलह सौ रुपये कमाने के बाद ये जो लेस करते हैं लगभग इतना लॉस अपना चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं। शाम तक मैं थोड़ा सा प्राइस एक्शन को देखते हुए इस ट्रेड को कट करूंगा, लेकिन अगर मुझे लॉस होगा तो टोटल ओवरऑल हज़ार रुपये से ज़्यादा का लॉस मैं नहीं रखूँगा। लेकिन मुझे कुछ इंटरेस्टिंग प्राइस एक्शन दिखा तो उसके अकॉर्डिंग ये मुझे लग रहा है कि शाम तक फिर से रिकवर कर सकता है और रिकवर करेगा तो ग्रीन में आने के बाद हम इस पोजीशन को कट कर देंगे। टोटल ओवरऑल कहने का मतलब कमाई नहीं होगी तो चलेगा, लेकिन अपना जो पैसा, अपनी जो कैपिटल वो नहीं जानी चाहिए। इसके आधार पर मैं आज के दिन ट्रेड करूंगा। देखते हैं एंड ऑफ द डे क्या रिजल्ट रहता है, मैं आपके सामने लेकर आऊँगा ये पूरा ट्रेड पोजीशन। लेकिन फिलहाल के लिए आप देख सकते हैं आज के दिन मैं थोड़ा लॉस में चल रहा हूँ, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि Stock Market में बहुत सारे लोग मेरे को देखकर सोच रहे होंगे यार रोजाना इतना कमा रहा है तो फिर तो बहुत पैसे कमाते होंगे। ऐसा नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पर पैसे कमाते भी हैं तो पैसे देकर भी जाने पड़ते हैं। भैया ये Stock Market है, लेकिन आपका रिस्क मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए। अब किस तरीके से रिस्क को मैनेज करते हैं वो बड़ी बात है। अब मैं यहाँ पर टारगेट मेरा लेकर चल रहा हूँ, लॉस का भी और प्रॉफिट का भी, उसके अकॉर्डिंग चलना चाहिए। तो लेकिन मैं मेरे टारगेट और लॉस पर अडिग रहूँगा तो बेटर रहेगा, क्योंकि मैं यहाँ पर मेरा टारगेट था कि मॉर्निंग में कम से कम ये दो हज़ार रुपये देता था ये ट्रेड, नहीं दिया कोई दिक्कत नहीं, फिफ्टी परसेंट जाकर वापस आ गया और उतना ही जितना बड़ा मेरा टारगेट था उतना ही बड़ा अभी फ़िलहाल उसके लगभग ये अकेला ट्रेड जो है ना ये मुझे Loss दे रहा है। कोई दिक्कत नहीं, इसको मैनेज करने के लिए मैंने ये इस तरीके से ये ट्रेड लिए और वास्तव में ये ट्रेड अच्छा काम कर गए जिन्होंने ये मैनेज किया है मेरे ट्रेड का रिस्क को। और अभी फ़िलहाल इतना लॉस है, कोई दिक्कत नहीं। मुझे पता है जो शुक्रवार जो होता है इस दिन मार्केट में ट्रेड बहुत संभल के करना चाहिए, रिस्की होता है। साथ ही साथ मंडे के दिन और ट्यूसडे के दिन, ये तीन दिन ऐसे होते हैं ऑप्शन बायर के लिए थोड़े खतरे से खाली नहीं, सतर्क रहकर करना पड़ता है। लेकिन इसमें मॉर्निंग में मुझे चाहिए था कि आ, मेरा जो टारगेट है इसको हाफ पोजीशन क्वांटिटी बुक करता तो अभी तक अपन जो है अच्छी खासी पोजीशन पे होते। कोई बात नहीं, देखिएगा आपको क्या लग रहा है नीचे वीडियो के नीचे comment करके बताइए। Thank you guys.